ब्रेक के बाद आपका स्वागत है हाल ही में संपन लोगसबा चुनाबों में आये अपरत्याश्चित परिणामों के उपरांध हिमाचिर परदेश के परते कांग्रिस कारे करता और हर स्तर के पार्टी पदधिकारियों को सकरात्मिक तथा अन्साशन में रहते हुए मजबूति के साथ पार्टी की विचारतारा को आमजिन तक ले जाने का कार्या करना होगा 2022 के बिदान सब चुनाबों में कांग्रिस पार्टी पूरी ताकत के सालसता में बाक्सी करेगी परदेश कांग्रिस प्रवक्ता प्रेम कॉशन ने कहीं हाल ही में संपन लोग सब चुनाबों में आए अप्रत्याशित परिनामों के उपरांद हिमाचल परदेश के प्रतेक कांग्रिस कारेकरता और हर्स्तर के पार्टी पतादिकारियों को सकारात्मक्ता तथा अनुशाशन में रहते हुए मजबूती के साथ पार्टी की बिचारधारा को आमजन तक ले जाने का कारेकरना होगा कारेकरताओं तथा नेताओं के मत्य सामंजस से बठाकर कारे से 2022 के बिधानसबद चुनाबों में कांग्रिस पार्टी पूरी ताकत के साथ सत्ता में बापसी करेगी ये बात परदेश कांग्रिस प्रबक्ता प्रेम कोशल ने प्रेस को जारी एक ब्यान में कही उन्होंने कहा के रजनी पार्टिल ऐसी प्रतम प्रबारी रही जिन्होंने प्रबार ग्रहन करने के उपरांत प्रदेश के सभी निताओं के साथ बहतरीन तालमेल सावित करते हुए जी मिनी स्तर पर पूरे परदेश में कारे किया और लगतार परदेश में सक्रिय रही। इसी के साथ पूर्ब मुखे मंत्री बीरबदर सिंग, पूर्ब केंद्री मंत्री, अनन्द शर्मा परदेश कॉंग्रेस अध्यक्ष, कुल्दीप सिंग राठोर तथा परदेश कॉंग्रेस बिधायक, दल एबम विपक्ष के नेता मुकेश अगनी होत्री सहित, सभी निताओ पूरी एक चुटता के साथ परदेश में पार्टी की बिजिस निश्चित करने के लिए कारे किया, प्रेमकोशल ने कहा कि लोग सबस चुनाबों के परिणाम लगभग पूरे परदेश में एक जैसे हैं और इनको ध्यान में रखते हुए किसी नेता अत्वा कारेकरता के उ पूरी ताकत के साथ सभी को मिलकर कारे करना होगा, निताओं से लेकर कारेकरताओं तक सभी को आत्म चिंतन करते हुए सामोहिक जिम्यदारी लेकर पार्टी को पुने सत्ता में लाने के लिए सामोहिक प्रियास करने होंगे